नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उन्नीस अप्रैल बुधवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सीनियर टीचर भर्ती पेपर लीक मामले में स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप ने बुधवार को बड़ा खुलासा किया। राजस्थान लोक सेवा आयोग के मेंबर बाबूलाल कटारा ने ही पेपर लीक किया था। कटारा ने वाइस प्रिंसिपल शेर सिंह मीणा को 60 लाख रुपए में पेपर बेचा। शेर सिंह ने 80 लाख रुपए में भूपेंद्र सारण को ये पेपर दिया। एसओजी अफसरों का दावा है कि मामले में फरार चल रहे सुरेश ढाका को भी जल्द ही अरेस्ट कर लिया जाएगा। एसओजी एडीजी अशोक राठौड़ ने बताया कि शुरुआती जांच में हम लोगों को पता चल गया था कि किसी परीक्षा केंद्र से पेपर लीक नहीं हुआ है, बल्कि आरपीएससी में ही पेपर लीक हुआ था। इसके बाद इनपुट मिलने के आधार पर विशेष टीम का गठन कर कड़ी से कड़ी जोड़कर कार्यवाही को अंजाम दिया गया। आखिरी मोहरे तक हम लोग पहुंच सके। गिरफ्तार आईपीएससी के मेंबर बाबूलाल कटारा, उसके भांजे विजय डामोर और ड्राइवर गोपाल को आज कोर्ट में पेश किया गया। उनतीस अप्रैल तक रिमांड पर भेजा गया है। राजस्थान कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने सचिन पायलट के अनशन पर एक बार फिर पुराना स्टैंड दोहराते हुए तंज कसा। रंधावा ने पायलट मुद्दे पर कहा कि अनशन से पहले मैंने जो बयान दिया वही पार्टी का स्टैंड है। सचिन पायलट से मेरी बात होती रहती है, उनका कॉल आ गया था। रंधावा बिरला ऑडिटोरियम में मीडिया से बात कर रहे थे। सचिन पायलट के अनशन से ठीक पहले 10 अप्रैल की रात को बयान जारी कर रंधावा ने पायलट के अनशन को पार्टी विरोधी गतिविधि बताया था। सचिन पायलट के अनशन के बाद कार्यवाही के सवाल पर रंधावा ने कहा, जो बात विधानसभा में हो सकती थी उससे बड़ा कोई प्लेटफॉर्म नहीं होता। वहीं पर विपक्ष बैठा था, वहीं पर मुख्यमंत्री बैठे थे, वहीं पर पूरे कांग्रेस के विधायक थे, वहीं पर भाजपा थी। वहां पर बोलना चाहिए था कि हमारी सरकार ने आज तक क्या किया, उससे बड़ा प्लेटफॉर्म नहीं हो सकता। सामने सीएम बैठे होते वहीं पर जवाब देते, सीएम को जवाब देना पड़ता। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पुरानी पेंशन योजना और स्वास्थ्य का अधिकार कानून को कामयाब करने की प्रतिबद्धता जताते हुए बुधवार को कहा कि राज्य में इन दोनों पहलों को कामयाब करने से उन्हें कोई रोक नहीं सकता। इसके साथ ही गहलोत ने राज्य सरकार की विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं का जिक्र करते हुए कहा कि कांग्रेस सरकार की अधिकांश योजनाओं को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक न एक दिन स्वीकार करना पड़ेगा। गहलोत राज हेल्थ पोर्टल के लोकार्पण कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। राजस्थान में बुधवार को धूल का गुब्बार छा गया। जयपुर समेत पूर्वी और मध्य राजस्थान में ये सुबह से ही देखने को मिला। 50 किलोमीटर की स्पीड से चली आंधी के कारण पेड़ गिर गए, टीन शेड और टेंट उड़ गया। 200 मीटर दूर भी कुछ नजर नहीं आया। इधर मौसम विभाग ने दो दिन प्रदेश के 13 जिलों में बारिश आंधी का अलर्ट जारी किया है। उत्तर भारत में एक्टिव हुए वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और पंजाब पाकिस्तान की सीमा पर बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर मंगलवार देर शाम प्रदेश में देखने को मिला। bikaner, हनुमानगढ़, गंगानगर, जैसलमेर एरिया आंधी के कारण धूल के गुब्बार से ढक गया। बारिश और ओले ने भी किसानों की परेशानी बढ़ा दी है। जैसलमेर की मंडियों में रखी इसबगोल समेत अन्य फसलें बर्बाद हो गई।
जयपुर के एसएमएस स्टेडियम में आज शाम राजस्थान रॉयल्स और लखनऊ सुपर जॉइंट्स के बीच मुकाबला होना है। उससे पहले ही विवाद शुरू हो गया। स्टेडियम में करवाए गए निर्माण को लेकर खेल मंत्री अशोक चांदना ने आपत्ति जताई। इस निर्माण के हिस्से को सील करने की कार्रवाई हो सकती है। इसको लेकर चांदना बुधवार सुबह ही स्टेडियम पहुंच गए थे। चांदना का आरोप है कि आरसी ने खेल परिषद के साथ हुए एमओयू का उल्लंघन किया है। स्टेडियम में निर्धारित स्थान से ज्यादा पर निर्माण कराया है। ये पूरी तरह से गलत है। राजस्थान के उपनेता प्रतिपक्ष सतीश पूनिया को एक बार फिर बीजेपी केंद्रीय नेतृत्व ने बड़ी जिम्मेदारी दी है। इसके कई मायने और संकेत समझे जा रहे हैं। जब सतीश पूनिया को बीजेपी अध्यक्ष पद से हटना पड़ा था, तब भी कई कयास लगाए जा रहे थे। उन्हें कर्नाटक में होने वाले विधानसभा चुनाव में बड़ी जिम्मेदारी दी गई है। जानकारी के अनुसार कर्नाटक में विधानसभा चुनाव के दौरान पूनिया कुल 20-21 दिन रहेंगे। अभी उन्हें पहले फेज में बेंगलुरु की ग्रामीण विधानसभा की सीटों पर चुनाव प्रचार और चुनाव प्रबंधन की जिम्मेदारी मिली है। उसके बाद दूसरे फेज में कई और विधानसभा सीटों पर उन्हें इसी कार्य को करना है। राजस्थान के अजमेर जिले के पुष्कर में कल गुरुवार को भारतीय जनता पार्टी ओबीसी मोर्चे का जिला स्तरीय सम्मेलन आयोजित होगा, जिसमें भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी एवं केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी शिरकत करेंगे। अजमेर ओबीसी मोर्चा जिला अध्यक्ष अशोक सिंह रावत के अनुसार पुष्कर के गुर्जर भवन में आयोजित होने वाले इस जिला स्तरीय सम्मेलन की तैयारियां पूरी कर ली गई है। प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश भड़ाना स्वयं पूरे सम्मेलन की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। सम्मेलन में मोर्चे से जुड़े विधायक और संगठन के पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। कोटा में निजी स्कूलों की मनमानी के विरोध में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता सड़क पर उतरे। परिषद के कार्यकर्ताओं ने जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में प्रदर्शन किया। निजी स्कूलों द्वारा एडमिशन व यूनिफॉर्म के नाम पर वसूली जा रही फीस पर लगाम लगाने की मांग की। एबीवीपी कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन को देखते हुए गुमानपुरा थाना अधिकारी मय जाब्ता मौके पर मौजूद रहे। प्रदर्शनकारियों ने अधिकारी के नहीं मिलने पर कनिष्ठ सहायक को ज्ञापन दिया। देश के कई हिस्सों में पिछले कुछ दिनों से भीषण गर्मी का प्रकोप चल रहा है। खासकर यूपी, बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र जैसे नौ राज्यों में गर्मी ने अप्रैल महीने से ही अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। राजधानी दिल्ली से सटे गाजियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, फरीदाबाद और गुरुग्राम में भी अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला गया है। गर्मी बढ़ने से बिजली की खपत भी बढ़ गई है। ऐसे में यूपी, बिहार के कई जिलों में घंटों बिजली गुल होने लगी है। वहीं मेंटेनेंस तो कहीं फॉल्ट होने से बिजली की समस्या से शहर से लेकर देहात तक के लोग जूझ रहे हैं। दिल्ली एनसीआर की बात करें तो जनवरी, फरवरी और मार्च के महीने के मुकाबले बिजली की खपत अप्रैल में दोगुनी हो गई। जयपुर डिस्कॉम ने राजस्व वसूली पर फोकस कर दिया है। नए वित्तीय वर्ष में अब हर माह राजस्व वसूली का निर्धारण किया जाएगा। हर माह राजस्व वसूली की जाएगी। राजस्व वसूली का काम 12 माह होगा। इसे लेकर जयपुर डिस्कॉम के प्रबंध निदेशक आर एन कुमावत ने सर्किल अधीक्षण अभियंताओं को निर्देश दिए हैं।
राजस्थान में राजसमंद जिले के देवगढ़ में नवीन जिला सैनिक कल्याण कार्यालय खोला जाएगा। मुख्यमंत्री ने कार्यालय संचालन के लिए सात पद सृजित करने एवं आवश्यक संसाधनों की उपलब्धता के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। जंगल में रहने वाला लेपर्ड अब भटक कर आबादी एरिया में आ रहा है। ऐसे में एक लेपर्ड जोधपुर जिले के जैसलमेर सीमा से सटे गांव में पहुंच गया। दो दिन तक गांव वाले भी दहशत में रहे। सूचना मिलते ही वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची और रेस्क्यू शुरू किया। सेतरावा के निकट माइन से रेस्क्यू कर कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में छोड़ा गया है। पिछले तीन चार सालों में इस क्षेत्र में लेपर्ड मिलने की ये तीसरी घटना है। जोधपुर जिले के सेतरावा के पास राजस्व ग्राम खन्नोड़ी की माइन से लेपर्ड को रेस्क्यू किया गया। जयपुर नगर निगम ग्रेटर में डेयरी बूथ आवंटन समिति द्वारा 6 अप्रैल को लॉटरी के माध्यम से जिन दो हज़ार दो सौ बावन आवेदकों का चयन किया गया था, उन आवेदकों की मूल दस्तावेजों की जांच नगर निगम ग्रेटर जयपुर मुख्यालय लालकोठी में की जा रही है, जिसकी अंतिम तिथि 18 अप्रैल से बढ़ाकर 22 अप्रैल तक कर दी गई है। उपायुक्त राजस्व प्रथम शिप्रा शर्मा ने बताया कि दो हज़ार दो सौ बावन आवेदकों द्वारा अपने मूल दस्तावेज अटल सेवा केंद्र नगर निगम ग्रेटर जयपुर मुख्यालय में प्रस्तुत करने के लिए अंतिम तिथि अठारह अप्रैल दो हज़ार तेईस तक बढ़ाई गई थी, लेकिन इस तारीख तक काफी लोगों ने दस्तावेज सत्यापन नहीं कराया है। झुंझुनू जिले के बाजार में सिक्कों के चलन को लेकर असमंजस की स्थिति बन गई है। दुकानदारों द्वारा बाजार में सिक्के नहीं लिए जाने पर आए दिन विवाद की स्थिति बन रही है। व्यापारी सिक्के लेने से इनकार कर रहे हैं तो कुछ बैंकों में इसे लौटाए जाने के बाद बाजार में दुकानदार भी इसे लेने से साफ मना कर रहे हैं। दुकानदार ये कहकर सिक्के लेने से मना कर रहे हैं कि उनसे भी बड़े दुकानदार ये मुद्रा नहीं ले रहे हैं। जिले के विभिन्न कस्बों में पचास पैसे, एक, दो और पाँच रुपए के लाखों रुपयों से अधिक के सिक्के दुकानदारों और लोगों के पास अटके हुए हैं। भीनमाल को जिला बनाने की मांग को लेकर जिला बनाओ संघर्ष समिति की ओर से उन्नीसवें दिन भी धरना जारी रहा। धरना स्थल पर संबोधित करते हुए समिति के शेखर व्यास ने कहा कि जब तक सरकार की ओर से सकारात्मक निर्णय नहीं लिया जाता तब तक अनशन जारी रहेगा। अशोक सिंह उपावत ने कहा कि सरकार अपनी हठधर्मिता को त्याग कर जनहित में निर्णय लेवे, जिससे कि पिछले महीने भर से अनशन पर बैठे क्षेत्रवासियों को न्याय मिल सके। भरत सिंह भोजानी ने कहा कि अगर जल्द ही जिला की घोषणा नहीं की जाती है तो आंदोलन को उग्र रूप दिया जाएगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।